Hello everyone, this is KD Sharma and you are watching your YouTube channel the RS campus, जहां पे आज हम Noun and number की क्लास टेंथ पढ़ेंगे, जिसमें मैन वाला जो शब्द होता है उसमें एम ई एन करके उन्हें प्लूरल बनाया जाता है, compound NOUNS होते हैं वो, और उसमें साथ ही अपनी ट्रिक भी है जिसके माध्यम से हम उन शब्दों को आसानी से याद रख सकते हैं। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। और वीडियो को अंत तक देखिए और अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ठीक है, तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे रूल नंबर नाइन, कुछ ऐसे compound NOUNS, कुछ इस प्रकार के compound NOUNS जिनके अंत में एम ए एन शब्द आता है। कौन से शब्द आता है? एम ए एन आता है, तो मैन के वोवल को बदलकर प्लूरल बना दिया जाता है। जैसे एम ए एन का मतलब होता है एक आदमी और एम ई एन का मतलब होता है एक से अधिक व्यक्ति। ये बात आपको समझ में आ गई। चलिए अब देखते हैं ट्रिक किस प्रकार याद रखनी है, फिर उसके बाद में अपन बात करेंगे कि वो कौन से शब्द हैं जिनको याद रखना है इस ट्रिक के माध्यम से। तो ट्रिक अपनी है, मैन को मैन बनाने के लिए कौन देगा फीस। मैन को प्लूरल मैन बनाने के लिए जो ट्रिक है उसका नाम है कौन देगा फीस। तो देखिए कौन से क्या क्या शब्द मिलेंगे, यहाँ कैसे अपना क्या आ जाएगा, न से अपना एन आ जाएगा, ठीक है, दे से अपना डी आ जाएगा, इधर फीस से एफ और ई आ जाएगा, ठीक है, और इधर स से अपना एस आ जाएगा। ये कुल मिलाकर छह ऐसे वर्ड होंगे जिनके बाद में अगर मैन शब्द आता है और प्लूरल बात हो रही है, बहुत सारे लोगों की बात हो रही है, तो वहां पे मैन एम ई एन जोड़कर उन्हें प्लूरल बनाया जाएगा। तो चलिए देखते हैं छह शब्द कौन से हैं। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं कैसे, तो कैसे होता है अपना किंसमैन, ठीक है, किंसमैन, तो इसका प्लूरल क्या हो जाएगा? किंसमैन, एम ई एन हो जाएगा। एम ए एन का क्या बन जाएगा? एम ई एन, ठीक है। इसके बाद में अपन बात करते हैं एन से, तो एन से अपना बढ़ता है noble, N O B L E M N, ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा? N O B L E M N, noble man हो जाएगा। इसके बाद में डी से बात करें, D U T C S Dutch man हो जाएगा, डच का व्यक्ति, और डच के व्यक्तियों की बात हो तो D U T C H M E N हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में एफ से बात करें तो यहाँ होता है French man, F R E N C H M N, French man, इसका प्लूरल हो जाएगा F R E N C H M E N, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं ई से, तो ई से अपना बनेगा इंग्लिश मैन, इंग्लिश मैन बन जाएगा, तो इसका प्लूरल क्या होगा? E N G L I S H M E N, ठीक है। इसके बाद में एस से बात करेंगे तो एस का क्या बनेगा? S T A T E S M N, statesman, इसका प्लूरल हो जाएगा S T A T E S M E N. अब बात करते हैं कि इनका अर्थ क्या होता है। किंसमैन का मतलब होता है कोई रिश्तेदार, क्लोज ब्लड रिलेशन वाले रिश्तेदार, तो वो एक हो तो मैन और एक से अधिक हो तो एम ई एन, ठीक है। ये प्लूरल है, ये सिंगुलर है, ठीक है। इसके बाद में डच के एक व्यक्ति की बात हो तो ये सिंगुलर में एम ए एन आएगा और प्लूरल में एम ई एन। ये आपको ध्यान में रखना है। एम ए एन जहाँ भी दिया हुआ है उन सभी को एम ई एन में कन्वर्ट कर देना है। इन शब्दों को आपको याद रखना है कि इन शब्दों के साथ अगर मैन नामक शब्द जुड़ा हुआ है तो इनका प्लूरल एम ई एन करके बनेगा, ठीक है। इसके लिए ये ट्रिक है जिससे आप इन शब्दों को आसानी से याद रख सकते हैं। तो इस प्रकार अपनी क्लास कंप्लीट होती है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में कुछ नया लेकर, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।